हेलो दोस्तों, आज अगर Voltage Regulation IC के बात करें तो 7805 और LM317 ये दो IC के बारे में तो आप ज़रूर सुने होंगे, जहाँ पर 7805 Fixed Voltage Output के लिए और LM317 variable voltage output के लिए जाना जाता है। तो आज इसी के बारे में बात करेंगे। तो आज इसी दो IC के बारे में इन डिटेल्स बात करेंगे, इसका प्रोटेक्शन सिस्टम, ब्लॉक डायग्राम, हर एक चीज़, जिससे आपको इसके बारे में परफेक्ट अंडरस्टैंडिंग हो और आप जान सकते हो इसको कहाँ पर यूज़ करना चाहिए और कहाँ पर नहीं यूज़ करना चाहिए, क्योंकि हम हर एक जगह पर इसका यूज़ कर लेते हैं। तो पहले इस IC का नेम अगर देखें तो सेवन एट, ये एक सेवन एट सीरीज़ का IC है, जहाँ पर जीरो फाइव इसका Fixed Voltage Output दर्शाता है। मतलब अगर इसमें जीरो फाइव होगा तो फाइव वोल्ट आउटपुट देगा, अगर सेवन एट के बाद ट्वेल्व होगा तो ट्वेल्व वोल्ट आउटपुट देगा, जीरो एट होगा तो एट वोल्ट आउटपुट देगा। अगर इसका पिन्स के बात करें तो इस पिन में इसका voltage इन होता है, मतलब ज़्यादा voltage लेता है और इससे Fixed Voltage Output करता है। याद रखने वाली बात है कि voltage हमेशा ज़्यादा होना चाहिए और ये voltage कम करता है, ज़्यादा नहीं करता, और ये पिन ग्राउंड होता है। तो इस IC में कुछ लिमिटेशन है, जैसे कि ये वन एम्पेयर से ज़्यादा नहीं दे सकता, मतलब वन एम्पेयर इसका हाईएस्ट लिमिट है। और एक जो लिमिटेशन है, ये बहुत ज़्यादा पावर लॉस करता है, मतलब इसका एफिशिएंसी थर्टी नाइन परसेंट तक होता है, मतलब बहुत ज़्यादा पावर लॉस करता है ये। एक्चुअली ये रेसिस्टर की तरह काम करता है, मतलब एक एक एलईडी वन पॉइंट एट वोल्ट का होता है, मतलब ज़्यादा voltage देकर भी आप चला सकते हो, बाकी जो एनर्जी होगा ये रेसिस्टर इसको हीट फॉर्मेट में बाहर दे, कर देगा। यही काम ये IC भी करता है, फ़र्क बस इतना है ये IC के फॉर्मेट में आता है, ये रेसिस्टर के फॉर्मेट में आता है। आउटपुट में जितना एनर्जी चाहिए वो देगा, बाकी एनर्जी वो हीट फॉर्मेट में बाहर निकल देगा। ओके, तो थर्टी नाइन परसेंट एफिशिएंट होता है, बहुत कम एफिशिएंट होता है। internal block diagram के बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक ऑप एम्प यूज़ हुआ है, जहाँ पर एक साइड से इसको Fixed Voltage दिया है और आउटपुट से ये डिवाइडर के थ्रू फीडबैक लेता है और ये Fixed Voltage Output करता है। तो अब सवाल आता है कि ये Fixed Voltage Output करता है। एक्चुअली इसका डाटा शीट में हमको एक डायग्राम मिलता है जहाँ पर ये बताता है कि इससे हम वेरिएबल voltage भी ले सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक डिवाइडर को इसके ग्राउंड के साथ कनेक्ट करके आप वेरिएबल आउटपुट ले सकते हैं। बट याद रखने वाली बात है, इस फॉर्मूला के हिसाब से ये जो Fixed Voltage होगा, अगर इस सेवन एट जीरो फाइव है तो पाँच वोल्ट से ऊपर ही वेरिएबल voltage देगा। ऑब्वियसली जो voltage आउट करेगा उससे ज़्यादा voltage वो इनपुट में लेगा। तो वेरिएबल voltage पाँच वोल्ट से कम नहीं दे सकता, इसलिए और एक IC आता है जो है LM317, ये भी एक वेरिएबल Voltage Output देता है, ये Fixed Voltage नहीं देता। इसके लिए आपको आउटपुट में रेसिस्टर नेटवर्क लगाना पड़ेगा। अगर इसके internal block diagram में देखो तो यहाँ पर एक Fixed Voltage सोर्स है वन पॉइंट टू फाइव, इसका मतलब ये वन पॉइंट टू फाइव से ज़्यादा voltage देगा, मतलब आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। इसका मतलब डिवाइडर के थ्रू आपको ऐसा कैलकुलेशन करना पड़ेगा कि एडजस्ट पिन ना वन पॉइंट टू फाइव आए। तो इसका ब्लॉक डायग्राम देख सकते हो, ये सेवन एट जीरो फाइव की सेम ही होता है।
तो इसको सेवन एट ज़ीरो फाइव के जगह पर आप L M three one seven भी यूज़ कर सकते हैं, मगर ज़्यादातर सेवन एट ज़ीरो फाइव ही यूज़ होता है क्योंकि अब फिक्स फाइव वोल्ट में ही ज़्यादातर काम हो जाता है। LM317 बहुत कम जगह पर यूज़ होता है। ये दो IC में CircuitDesign तो नहीं करना पड़ता, बट कुछ कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखना ज़रूरी है, जैसे कि कैपेसिटर ऐड करना ज़रूरी है, इनपुट और आउटपुट दोनों हैं। और डिवाइडर के थ्रू जब आप इनपुट लेंगे, मतलब फीडबैक लेंगे, तो यहाँ पर कोशिश कीजिए एक बहुत ही लो वैल्यू का कैपेसिटर देने के लिए, क्योंकि यहाँ पर voltage इसके थ्रू स्टेबल हो जाता है। ओके, IC के फॉर्मेट में लेने का एक जो फ़ायदा होता है वो है प्रोटेक्शन सिस्टम, क्योंकि ये दो IC over current protection and thermal heating protection, thermal heating protection मतलब ओवर हीट होने पे ये IC ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा, तो ये सब प्रोटेक्शन देगा। परंतु ये चाइनीज़ मेड होता है, इसीलिए आप प्रोटेक्शन में इतना ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते। इसीलिए इनपुट में कोशिश कीजिए एक जेनर डायोड लगा लेने की और फ्यूज रजिस्टर लगा सकते हो आप। ऐसे क्या होता है कि ये बहुत कम दाम में आता है, तो अगर जेनर डायोड लगाने जाओ तो कॉस्ट ज़्यादा पड़ जाएगा। इसलिए आप कोशिश कीजिए कि लोड 80 मिली एम्पियर से 100 मिली एम्पियर तक की हो। इससे ज़्यादा होगा तो हीट मैनेजमेंट के लिए आपको हीट सिंक लगाना पड़ेगा। तो कोशिश कीजिए बहुत कम लोड हो। ये IC चाइनीज़ मेड होने के कारण अगर ये IC ख़राब हो जाता है तो इनपुट में जो voltage आता है वही voltage आउटपुट में दे देता है। अगर आप कुछ एफिशिएंट चीज़ ढूंढ रहे हो तो बाक बूस्ट कन्वर्टर आप देख सकते हो, क्योंकि ये बहुत एफिशिएंट होता है। बाक बूस्ट कन्वर्टर ये पी डब्ल्यू एम सिग्नल के जरिए और कॉइल के मदद से voltage रेगुलेट करता है, इसीलिए बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होता है। 80 से 90% तक एफिशिएंट होता है, हीट बहुत कम होता है। तो आप डीसी कन्वर्सन के लिए ये सब इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर लो एम्पियर की बात करें तो सेवन एट ज़ीरो फाइव बेस्ट होता है, क्योंकि कम दाम में होता है और लो एम्पियर में उतना पावर लॉस नहीं होता। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और चाहो तो लाइक भी कर सकते हो। और राइट वाले वीडियो को क्लिक करके आप एक एक्यूरेट जेनर डायोड के बारे में भी जान सकते हैं, जिसका नाम है टी एल फोर थ्री वन।